Hello everyone, welcome to my channel. कल्कि भगवान के जन्म के बारे में कल्कि पुराण, विष्णु पुराण, भविष्य मलिका और भी बहुत सारे भविष्य वक्ताओं ने, एस्ट्रोलॉजर्स ने बहुत सारी भविष्यवाणियाँ की हैं। आज मैं एक अनोखी भविष्यवाणी जो श्री Guru Govind Singh जी ने की है Kalki Avatar के बारे में, उनके जन्म के बारे में, उस बारे में आपको अवगत कराऊंगी। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को अगर आप इस पर नए हैं मेरे चैनल पर तो सब्सक्राइब कीजिएगा। हर किसी ने उनके जन्मस्थली के बारे में अपने अपने ढंग से भविष्यवाणियाँ की हैं। संभल नगरी जहाँ पर कि कल्कि भगवान का जन्म हो चुका है, लेकिन वो संभल नगरी कोई कहता है उड़ीसा में है, कोई कह रहा है यूपी में है, कोई कह रहा है अहमदाबाद गुजरात में है। लेकिन इन सब के विपरीत जो Kalki Avatar के बारे में, उनके जन्म के बारे में सिख के दसवें गुरु श्री Guru Govind Singh जी ने दशम ग्रंथ नामक पुस्तक में भविष्यवाणी की है, वो एक तो सबसे मेल खाती है कि कल्कि भगवान आने वाले हैं कलयुग और सतयुग के संधि काल में, लेकिन उनका जन्म संभल नगरी उन्होंने नहीं बताया है, बल्कि उनकी भविष्यवाणी के अनुसार विष्णु भगवान का दसवां अवतार कल्कि भगवान के रूप में कश्मीर के एक ब्राह्मण परिवार में होगा। जी हाँ, कश्मीर के एक ब्राह्मण परिवार में होगा। उस जिनका, जिनके घर उनका जन्म होगा वो बिशन दत्त का परिवार होगा, ऐसा उनका कहना है। उन्होंने उस पुस्तिका में लिखी है, लिखी है अपनी ये भविष्यवाणी। और मात्र 12 वर्ष की आयु में, सिर्फ 12 वर्ष की आयु में उनकी भविष्यवाणी के अनुसार कल्कि भगवान का विवाह होगा त्रिकोता नामक कन्या के साथ। ऐसी ही भविष्यवाणी उन्होंने लिखी है। अब तो ये आने वाला समय ही हम लोगों को बताएगा कि वास्तव में कल्कि भगवान का जन्म कश्मीर के बिशंदत्त परिवार में, ब्राह्मण परिवार में हो रहा है या शंभल नगरी में, यूपी या उड़ीसा में, और उनकी शादी त्रिकुता से या किसी और से, और कितने वर्ष की आयु में, जो उन्होंने कहा है बारह वर्ष की आयु में, क्योंकि कल्कि पुराण, विष्णु पुराण और भविष्य मालिका में बारह वर्ष की आयु का मेंशन नहीं किया गया है। तो अब हम लोगों को देखना है और यही प्रार्थना करनी है कि जहाँ पर भी कल्कि भगवान हैं वो हमारी प्रार्थना सुने और जल्द से जल्द प्रकट होकर हम सभी जितने सारे लोग आज दुनिया में मौजूद हैं उन सब की जो आज कंडीशन चल रही है दुनिया में उससे मुक्ति दिलाए। Thank you very much for watching my video.